कुर्बानी अहम फरीज़ा हमारा, हर इंसान करता है। जो बकरा नहीं करा सकता है वो बड़े जानवर में सात हिस्से लेता है। हम बड़ा जानवर वही करते हैं जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस हैं, उसके अलावा किसी जानवर की कुर्बानी नहीं की जाती।
खास ख्याल रखने में कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि आप अपना सही से त्यौहार नहीं मना पा रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। त्यौहार उसी हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है जैसे हमेशा मनाते।
पंद्रह से सोलह हजार लोग नमाज यहाँ अंदर पढ़ते हैं। बाकी मस्जिदों में होती है। गौसिया मस्जिद है, शाही मस्जिद है, नूरी मस्जिद है, इस्लामाबाद मस्जिद है, कारखाने वाली मस्जिद है, मस्जिद उमर है। ऐसी बहुत सी मस्जिदें हैं जहाँ पे नमाज़ होती है। नमाज़ हो रही है, वहाँ से नमाज़ हो गई है। अब इसके बाद लोग कुर्बानी करेंगे। जो मेन बकरीद का जो जिसका उद्देश्य है कुर्बानी करना, कुर्बानी करके अल्लाह की राह में कुर्बानी करना।
ये आप देख सकते हैं जो लोग नमाज पढ़कर आए हुए हैं वो वो लोग यहाँ पर एक दूसरे से मिल रहे हैं। ये हमारे जिला पंचायत अध्यक्ष के प्रतिनिधि हैं और ये सारे लोगों से जो है मिलकर बकरीद की मुबारकबाद दे रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके की कोई चीज़ें नहीं हैं जैसा कि आपको बताया जाता है। तो लोग आराम से मिल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपके यहाँ प्रोपेगेंडा इस तरीके का चलाया जाता है जिससे लोगों को भड़काया जा सके।
अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय हिंद। मेरा नाम अनु धीमान और आप देख रहे हैं नेशन ब्यूरो। अक्सर हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान के लोगों को ये दिक्कत रहती है कि भारत के अंदर जो है लोग कुर्बानी नहीं दे सकते हैं, बकरीद के अंदर त्यौहार नहीं मना सकते हैं। तो हमने कल आपको दिखाया था, बकरा मंडी दिखाई थी जहाँ पर बहुत सारे जानवर लोग खरीद रहे थे, तो वो डाउट उनका क्लियर हो गया होगा। आज हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ पर लोग किस तरीके से बकरीद मनाते हैं, किस तरीके से नमाज पढ़ते हैं, तो शायद जो उनके दिमाग के अंदर एक कूड़ा बैठा है वो निकल जाए। तो आप देख सकते हैं हम ईदगाह में इस समय मौजूद हैं और पीछे से आप देख लीजिए बहुत सारे लोग जो है जो नमाज सुबह की होती है आठ बजे की, वो पढ़ने के लिए यहाँ पर आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर भीड़ इकट्ठा हो रही है। पीछे प्रशासन की तरफ से इंतजाम किया गया है और सिक्योरिटी वगैरह यहाँ पर एकदम चाक चौबंद है। किसी भी तरीके की आज तक यहाँ पर घटना नहीं हुई है, फिर भी प्रशासन ने अपनी तरफ से पूरे इंतजाम करके रखे हुए हैं। कोई भी सिक्योरिटी की कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर लोग जो है आराम से नमाज पढ़ सकते हैं। क्या नाम है भाई?
मोहसिन।
अच्छा, क्या नाम?
मेरा राम रामलाल नाम है। मैं जल मैं पढ़ने नहीं आया हूँ, मैं जलकल में सुपरवाइज़र हूँ।
अच्छा, कहाँ से पढ़ने आए? अच्छा, व्यवस्था यहाँ पर देखने देख रहे हैं।
हाँ, व्यवस्था व्यवस्था देखने आया हूँ वाटर सप्लाई की।
क्या नाम है सर?
मोहम्मद इस्लाम।
कहाँ कितने टाइम से हो गया यहाँ नमाज?
आठ बजे।
तो आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा लोग जो है जा रहे हैं। और अभी कितना टाइम हुआ है सर?
अभी पौने आठ बजा होगा।
मतलब पंद्रह मिनट के बाद नमाज यहाँ पर एक स्टार्ट होगी। आप देख सकते हैं सामने लोग जो है हाथ पैर जैसे धुलना होता है, जब तो वो लोग अपना यहाँ पर कार्यक्रम कर रहे हैं। उसके बाद में सीधे देख रहे हैं आप मस्जिद आए आगे और ईदगाह है, वहाँ पर लोग जा रहे हैं। सर, आप जो है ईदगाह कमेटी के अध्यक्ष हैं, तो किस तरीके की व्यवस्था रही, किसी तरीके की परेशानी रही, आप थोड़ा सा बताइए हमारे दर्शकों।
बस देखिए, जैसी हम लोगों की पीस कमेटी की मीटिंग्स हुई, ईदगाह में भी हुई और डीएमएसपी के यहाँ हुआ, जो एश्योरेंस उन्होंने दिया या हमने जो अपनी बातें रखी उसको हूबहू उन्होंने उतारने की कोशिश की है। इसमें सबसे अहम रोल नगर पालिका का सफाई का होता है, जिसमें जो नया बोर्ड आया है, जो चेयरमैन है, उनकी बहुत बड़ी इसमें कंट्रीब्यूशन है। और बराबर मेरे फ़ोन पे वो फ़ोन उठा रहे थे और जहाँ कमियाँ हो रही थी पानी के सिलसिले की, पाइप टूट गया उसको जुड़वाने के लिए, या गड्ढे खोदे जाते हैं जहाँ पे ये अलाइश भर दी जाती है, फिर वहाँ से उठती है, डंपर बढ़ा दिए उन्होंने। तो मेन रोल, सबसे अच्छा रोल नगर पालिका का होता है, उसके बाद पुलिस प्रशासन का। साढ़े पाँच बजे सुबह हम आए यहाँ पे तो हर गली में पुलिस की ड्यूटी थी और छः बजे, पौने छः बजे यहाँ पे पूरी एडिशनल एसपी, सीओ और कोतवाल सब आ चुके थे। बावजूद इसके कि बारिश का मौसम बना हुआ था, लेकिन हर जगह चुस्त दुरुस्त व्यवस्था यहाँ पे दिखी। कहीं भी हम लोगों को, हम लोगों की तरफ से जो उनको आश्वासन दिया गया था, वादा किया गया था कि हम सड़कों पे नमाज़ नहीं होने देंगे, इंशाअल्लाह उसके लिए दूसरी नमाज़ करानी पड़ी। तो आज आपने देखा ईद उल ज़ुहा की नमाज़ दूसरी हुई, बाकायदा हुई, सुकून से।
अच्छा सर, कुर्बानी का क्या गाइडलाइन है गवर्नमेंट की तरफ से, क्या कहा गया है कि किस तरीके से करें, या फिर आप लोगों ने क्या डिसाइड किया है?
तो देखिए, गवर्नमेंट की जो गाइडलाइंस हैं वो हम लोग अपने आप पहले ही गाइडलाइंस दे देते हैं, जो हमारी ईदगाह कमेटी की मीटिंग होती है। अभी जैसे शाह खालिद साहब ने बताया कि घरों में जो छोटे जानवर हैं, बकरे का जो हम लोग कुर्बानी करते हैं, उसके लिए हम लोग जब पक्के घर सबके हैं, कच्चे अगर आंगन है तो आप उसमें कर सकते हैं, खून इस पर चला जाएगा, लेकिन जो खून है वो नालियों में ना बहाया जाए, इसलिए अगर पक्के मकान है, फर्स्ट फ्लोर का मकान है, तो वहाँ पे बालू या मिट्टी रखवाई गई है। हर घर वाले ने ये कोशिश की है कि जो खून बहे बकरे का वो उसी में रहे और वो मिट्टी अलग थैली में या बोरे में करके बाहर जाके उसको फेंक दिया जाए। और इसी तरह बड़े जानवरों के यहाँ पे बीस पॉइंट हैं, बीस पॉइंटों पर कुर्बानी हुई है, जिसमें नगर पालिका का पूरा सहयोग रहता है। और हमारे जो सभासद हैं यहाँ के, वो बहुत ही मेहनती हैं और उसमें कोई दो राय नहीं है कि तीन दिन की कुर्बानी रात के बारह बजे तक यहाँ से डंपर वो गंदगी भरते हैं, बड़े जानवर गंदगी बहुत निकलती है। और कुर्बानी अहम फरीज़ा हमारा हर इंसान करता है, जो बकरा नहीं करा सकता है वो बड़े जानवर में सात हिस्से लेता है। हम बड़ा जानवर वही करते हैं जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस हैं, उसके अलावा किसी जानवर की कुर्बानी नहीं की जाती है। ये हमारा एश्योरेंस मैंने एडमिनिस्ट्रेशन से था और डीएमएसपी भी आए तो उन्होंने देखा, उसको सराहा।
तो ओवरऑल अच्छे से शांतिपूर्वक नमाज हो गई है। जो रिचुअल्स हैं, मतलब जो कुर्बानी हो रही है, उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी तरीके से।
बेशक
नहीं, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी।
ना ये त्यौहार मनाने वालों को और जो हमारे भाई लोग रहते हैं दूसरे धर्मों को, उनके जज्बात को ठेस ना पहुँचे, इसका ख्याल हम लोग ख़ास तौर से कर रहे हैं। बहुत से लोग, जैसे मैं वेजिटेरियन हूँ।
नहीं, खा, खास ख्याल रखने में कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि आप अपना सही से त्यौहार नहीं मना पा रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। त्यौहार उसी हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है जिसे हमेशा मनाते थे। अब ये कुछ गाइडलाइंस हैं और कोरोना ने बहुत कुछ सिखा दिया हम लोगों को।
जी
कोरोना ने बहुत कुछ सिखा दिया कि हम अपनी आदतें हमने ऐसी बना ली हैं कि हम पूरी प्रॉपरली उस पर अमल करते हैं और ऊपर वाले कर्म है कि लोग सहयोग करते हैं।
धन्यवाद।
शुक्रिया।
धन्यवाद।
शुक्रिया।
क्या नाम है सर?
ताज बाबा रैन ईदगाह कमेटी सदस्य।
अच्छा सर, यहाँ ईदगाह में बकरीद की नमाज हो रही है अभी, वो कितने टाइम से हो गई है?
ये आठ बजे होगी और कुर्बानी इसके बाद दी जाएगी। आपके माध्यम से अपील यही है कि लोग गोश्त तो लेके जाएं, पन्नी के अंदर लेके जाएं और कुर्बानी करें। जिला प्रशासन माननीय मुख्यमंत्री की जो गाइडलाइन है उसको पूरी तरह से अमली जामा पहनाने के लिए ईदगाह कमेटी हमारी पूरी तरीके से लगी हुई है। चप्पे चप्पे पे पुलिस जैसे तैनात है उसी तरह हमारे सदस्य भी तैनात हैं।
अच्छा, ये पुलिस जो है यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए तैयार तैनात है, किसी तरीके की कोई दिक्कत ना हो।
कोई दिक्कत ना हो। ये गंगा जमनी तहजीब है, आपसी भाईचारा यहाँ बना हुआ है। कभी भी कोई भी इंशाअल्लाह कभी कोई मामला नहीं होता है। और जिला प्रशासन और माननीय मुख्यमंत्री जी को व्यवस्था के लिए और यहाँ के चेयरमैन को बहुत बहुत बधाई।
अच्छा सर, यहाँ पर लगभग कितने लोग नमाज पढ़ते हैं?
पंद्रह से सोलह हजार लोग नमाज यहाँ अंदर पढ़ते हैं। बाकी मस्जिदों में होती है, गौसिया मस्जिद है, शाही मस्जिद है, नूरी मस्जिद है, इस्लामाबाद मस्जिद है, कारखाने वाली मस्जिद है, मस्जिद उमर है, ऐसी बहुत सी मस्जिदें हैं जहाँ पे नमाज़ होती है। नमाज़ हो रही है, वहाँ से नमाज़ हो गई है। अब इसके बाद लोग कुर्बानी करेंगे। जो मेन बकरीद का जो जिसका उद्देश्य है कुर्बानी करना, कुर्बानी करके अल्लाह की राह में कुर्बानी करना। और हज सबको आपके माध्यम से भी हज बैतुल्लाह के लिए हज मुबारक हो सभी हाजियों को, और पूरे हिंदुस्तान में अमन अमान कायम रहे। हमारे सभी हाजी भारत से जो गए हैं वो वहाँ दुआ कर रहे हैं। पूरे हिंदुस्तान में आपसी भाईचारा और जो गंगी जमनी तहजीब है और बाराबंकी ऐसे ही देवा और महादेवा की धरती है और सांझी विरासत का यहाँ जो देखने को मिला है वो हमेशा रहता है।
अच्छा सर, एक और चीज़ बताइए, कुर्बानी के लिए क्या व्यवस्था की गई है गवर्नमेंट की तरफ से? कुछ स्थान चिन्हित किए गए हैं कि लोग अपने हिसाब से जैसा चाह रहे हैं वैसा कर रहे हैं?
तेईस स्थान चिन्हित किया गए हैं। चौक केंद्रीय पीस कमेटी और जितने भी जिला प्रशासन के लोग हैं सब देख चुके हैं। हमारे एडिशनल एसपी साहब, सीओ सिटी मैडम और पूरे कोतवाल धाम मौर्य जी, चौकी इंचार्ज सभी लोग उसका भ्रमण कर चुके हैं, नक्शा बना चुके हैं, पॉइंटों पे हम लोग ले जा चुके हैं और पूरा ले जाके दिखा चुके हैं। कहीं ऐसी एक जगह डंप होगा और हाईवे पे उसके बाद में उसको दफन किया जाएगा और लोग कहीं पे अलग अलग और कोई फ़ोटो नहीं खींचेगा, ना कोई वायरल करेगा। ये पहले से तकदीर ईदगाह कमेटी की तरफ से कर दी गई है।
अच्छा, क्या प्रशासन की तरफ से व्यवस्था की गई है बकरीद के लिए? थोड़ा सा ब्रीफ करिए प्रशासन की तरफ से।
प्रशासन की व्यवस्था बहुत शानदार है। जिला प्रशासन, हमारे डीएम साहब, एसपी साहब और पूरी टीम उनकी एडिशनल एसपी साहब बराबर चल रहे हैं, कई रोज से मीटिंग कर रहे हैं। सीओ मैडम, कोतवाल साहब, ये बराबर मीटिंग पे मीटिंग, मीटिंग पे मीटिंग बराबर करके छोटी सी छोटी चीज़ को वॉच कर रहे हैं। जहाँ भी कोई दिक्कत होती है वो पूरी कर रहे हैं। नगर पालिका से हमारी शीला सिंह वर्मा यहाँ की चेयरमैन है सुरेंद्र वर्मा, वो पूरी व्यवस्था हम लोगों को दे रहे हैं और बहुत ही शानदार व्यवस्था दे रहे हैं।
अच्छा, यहाँ पर जो अधिकारी भी कुछ मौजूद होते हैं, जैसे कि हम देख पा रहे हैं सिक्योरिटी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइट है। इसके अलावा जो उच्च अधिकारी होते हैं वो यहाँ पर मौजूद रहते हैं, जैसे एसबी हो गए या डीएम हो गए या एसडीएम हो गए।
वीआईपी कैंप में हमारे एसपी साहब, डीएम साहब, एसपी साहब, एडिशनल एसपी और एसडीएम, एडीएम साहब आ चुके हैं और वहाँ बैठे हुए हैं। वो हम सब लोग उनकी अगुवाई करते हैं, उनका इस्तकबाल भी करते हैं और यहाँ पे उनका welcome भी करते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर। नमाज के लिए जो प्रशासनिक व्यवस्था है उनके जो अधिकारी हो यहाँ पर बैठे हुए हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो गए, एसडीएम हो गए, इसके अलावा जो पुलिस महकमे के अधिकारी हैं वो यहाँ पर बैठे हुए हैं। व्यवस्था देखने के लिए कहीं पर कुछ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है तो ये लोग यहीं पर ऑन स्पॉट हैंडल कर सकें। ये आप देख सकते हैं जो लोग नमाज पढ़कर आए हुए हैं वो वो लोग यहाँ पर एक दूसरे से मिल रहे हैं। ये हमारे जिला पंचायत अध्यक्ष के प्रतिनिधि हैं और ये सारे लोगों से जो है मिलकर बकरीद की मुबारकबाद दे रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके की कोई चीज़ें नहीं हैं जैसा कि आपको बताया जाता है। तो लोग आराम से मिल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपके यहाँ प्रोपेगेंडा इस तरीके का चलाया जाता है जिससे लोगों को भड़काया जा सके। नमाज हो गई भाई?
हो गई नमाज।
बकरीद मनाने में नमाज पढ़ने में कोई दिक्कत
नहीं, कोई दिक्कत नहीं।
भाई? नमाज हो गई?
जी भाई बिल्कुल।
बढ़िया सोए तो आप देख सकते हैं कि लोग नमाज पढ़कर बाहर निकल चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में वहाँ पर लोग थे।
जी सब।
अब जो लोग की नमाज छूटी होगी शायद दोबारा नमाज होगी और ये लोग अब घर जाकर अपनी कुर्बानी देंगे और त्यौहार मनाएंगे। सारे डाउट हमने आपको दिखा दिए हैं। जो लोग इस तरीके की बातें करते हैं कि यहाँ पे कोई त्यौहार नहीं मना सकता है, उनके लिए ये वीडियो मुंह के ऊपर तमाचा होगा। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हम आपसे मिलते हैं नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।